किसान साथियों नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब। किसान साथियों, आप अच्छे होंगे, ठीक होंगे, भगवान से कामना करते हैं, दुआ करते हैं, आप जहाँ भी रहें स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, आपके काम में दिन दुगनी रात चुगनी उन्नति हो। परम पिता परमेश्वर से हमारी यही कामना है। किसान साथियों, मैं अमित महला फ्रॉम हरियाणा से। कल हमने वीडियो बनाया था enhaancer के ऊपर, इसका उपयोग कैसे करें, हम किस तरह से इस घोल को तैयार करें। काफ़ी फार्मर ने व्हाट्सएप मैसेज के माध्यम से मैसेज किए कि जी हम कैसे इसको बनाएं। मैं सभी किसान साथियों से निवेदन करना चाहूँगा कि जब भी आप वीडियो, कोई भी वीडियो आप देखते हैं, उस वीडियो को पूरा देखिए, अगर उसका बेनिफिट आपको उठाना है तो। कल वाले वीडियो में मैंने बताया था कि किस तरह से इसको आपको तैयार करना है, किस तरह से इसका उपयोग आपको करना है, सारी चीज़ें उसके अंदर मैंने बताने का काम किया था। आज हमें मुर्गी पालन के ऊपर वीडियो बनाना था, लेकिन फार्मर्स के क्वेश्चन की वजह से हमें enhaancer के ऊपर तीन और चार वीडियो बनाने पड़ेंगे, ये हमें नज़र आ रहा है। आज एक सबसे बड़ा सवाल हमारे सामने निकल के आया कि क्या सर enhaancer के साथ में कीटनाशक का मिलाना ज़रूरी है? काफ़ी फार्मर ने ये सवाल किया है और कमेंट बॉक्स में भी काफ़ी साथियों ने ये सवाल किए हैं। तो उस बात को मैं क्लियर कर देता हूँ, कोई ज़रूरी नहीं है, मत मिलाइए, क्योंकि enhaancer का उपयोग आप कीटनाशक के लिए ही नहीं कर सकते। ये आपके लिए अन्य चीज़ों जैसे पेस्टिसाइड है, फंगिसाइड है, हर्बिसाइड है या रासायनिक उर्वरक आप दे रहे हैं, उसके ऊपर मैं आपको आने वाले वीडियो में बताऊंगा पूरा विस्तार से आपको किस तरह से वो ट्रीट करना है। लेकिन आज का जो सबसे महत्वपूर्ण सवाल हमारे सामने जो आया है कि क्या वेस्डी सॉरी enhaancer के साथ में कीटनाशक का मिलाना जरूरी है या नहीं? कोई भी जरूरी नहीं है, मत मिलाइए आप। अगर आपके पास कीटनाशक नहीं है तो जैविक फार्मिंग करने वाले किसानों के पास पत्थर का घोल होगा, बकरी के मैन्योर का घोल होगा, माइक्रोन्यूट्रिएंट होगा या अन्य कोई भी न्यूट्रिएंट उन्होंने तैयार कर रखा होगा, वो आप उसके अंदर मिला के फोलियर स्प्रे कर सकते हैं। अकेला करेंगे तब भी उसका रिजल्ट मिलेगा, उन चीज़ों को साथ में ऐड करके आप करेंगे तब भी आपको रिजल्ट मिलेगा, और रिजल्ट भी इतना शानदार मिलेगा जिसका आपने आज तक बिलीव नहीं किया होगा, विश्वास नहीं किया होगा। क्योंकि फसल, किसी भी फसल को लगा लो, आप बागवानी की बात करें या कोई अन्य क्रॉप्स की बात करें या वेजिटेबल की बात करें या मशरूम, मशरूम, मशरूम की बात करें या हमारे किचन गार्डन में हमारी माताएं बहनें यूज करती हैं उसकी बात करें। अच्छा, एक चीज़ मेरे को बिल्कुल मैं बताना चाहूँगा कि हमारी माताएं और बहनें जो किचन गार्डनिंग का जो काम करती हैं उनके लिए ये सबसे बड़ा रामबाण है।
क्योंकि उनके लिए किस लिए ज़रूरी है? क्योंकि वो ज़्यादा मात्रा में ड्रम की व्यवस्था नहीं कर पाती हैं, ज़्यादा मात्रा में न्यूट्रिएंट नहीं बना पाती हैं, ज़्यादा मात्रा में कीटनाशक नहीं बना पाती हैं। तो कुछ भी अगर उनके पास है, जो भी उन्होंने दो या तीन चार उत्पाद बना रखे हैं, उनको इसमें मिला के आप अपनी जो छत के ऊपर फार्मिंग करते हैं उसके ऊपर इसका उपयोग आप आसानी से कर सकते हैं और उसका इतना शानदार रिजल्ट है जिसका आप बिलीव नहीं कर पाएंगे। कुछ किसान साथियों ने हमारे सामने सवाल किया, जी क्या हम पानी के साथ में चला सकते हैं? अगर आप फोलियर स्प्रे करेंगे, छिड़काव अगर आप करेंगे, उसका जितना जल्दी रिजल्ट आपको मिलेगा उतना पानी के साथ देने में रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। कुछ किसान साथियों ने सवाल हमारे सामने किए कि क्या इसमें गुड़ की मात्रा डालना जरूरी है? नो, बिल्कुल नहीं। गुड़ की कोई भी आवश्यकता आपको नहीं है। गुड़ की कोई भी आवश्यकता आपको नहीं है। गुड़ डालने की कोई भी आवश्यकता आपको नहीं है। कुछ फार्मर ने सवाल किया कि सर हम मान लीजिए रासायनिक कीटनाशक उपयोग नहीं करना चाहते, इसका उपयोग करें। बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप कीजिए, आपको रिजल्ट मिलेगा, परिणाम मिलेगा। चाहे आप उसमें कीटनाशक मिलाइए चाहे ना मिलाइए, परिणाम आपको अवश्य मिलेगा। कीटनाशक का हमारा मतलब क्या है, जो आज रासायनिक खेती की अगर हम बात करते हैं तो जो बाजार से आपको पेस्टिसाइड दिया जाता है उसमें आपको बताया जाता है कि आप एक लीटर प्रति एकड़ ये फलाना दवा है, ये आपको यूज करना है। वहां पर आप एक लीटर की बजाय आधा लीटर भी आप यूज करेंगे तो दो लीटर के बराबर उसका परिणाम आपको मिलेगा किसान साथियों। वो परिणाम तो मिले ही मिलेगा, उसके साथ साथ जो उसका असर होता है, जैसे कोई भी टेस्ट हम किसी भी लैब में टेस्ट करवाते हैं उसमें रासायनिक आता है, टॉक्सिन यानी उसकी जो मा, मात्रा होती है रासायनिक की, वो उसके अंदर ऑलरेडी आती है। लेकिन ENHAACER का उपयोग जहां भी आप करेंगे वो उसकी मात्रा यानी विषायुक्त जो उसके अंदर है, जहर जो है, उसको खत्म करने का काम करेगा, परिणाम देगा, खत्म करने का काम करेगा। जो भी कीटनाशक आप जो भी उत्पाद उसमें मिलाएंगे उसकी मात्रा को दस गुना बढ़ा देगा। ये हमने प्रैक्टिकली ऑलरेडी दो माह से प्रैक्टिकली हमने इसका उपयोग कर लिया है और आप भी कीजिए और अन्य फार्मर को भी इसके बारे में बताने का काम कीजिए। यानी एक फसल की अगर हम बात करें तो नौ सौ रुपए का खर्चा है एक फसल का ओनली। और पेस्टिसाइड का आप आंकलन कर लीजिए। आज वेजिटेबल लगाने वाले फार्मर की अगर हम बात करें तो एक एकड़ के अंदर अगर कोई भी वेजिटेबल किसान साथी लगाता है तो 20 से पच्चीस हजार रुपए की पेस्टिसाइड उसमें डालने का काम करता है।
और वो काम हमारा मात्र हजार रुपए में बन रहा है। लेकिन आप उपयोग करें, और उपयोग भी उस तरह से करें, ईमानदारी से उपयोग करें। ये नहीं है कि आपने बोतल ले लिया, उसको बना लिया, उसको छोड़ दिया, उसको यूज नहीं किया, फिर बोल दिया कि सर हमें कोई रिजल्ट नहीं मिला। नहीं, कुछ फार्मर का सवाल हमारे सामने था कि क्या जी हमें 24 घंटे के अंदर इसका उपयोग कर लेना है। 24 से 48 घंटे के अंदर आपको इसका उपयोग कर लेना है, इस बात का विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। कुछ किसान साथी कह रहे थे कि सर बरसात के सीजन में बरसात आती है। देखिए, आज के दिन हमें पता होता है कि बरसात कब आएगी। आज की जो टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस है वो आप भी जानते हैं। मौसम विभाग के द्वारा पर डे हमें सूचना दी जाती है कि आज बरसात होगी या नहीं होगी। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा ध्यान में रखें, उसके अनुसार आप इस गोल को तैयार करेंगे तो अच्छा रहेगा। तो किसान साथियों, कुछ सवाल हमारे बीच में थे, उनको हमने क्लियर कर दिया। फिर भी अगर आपके कोई डाउट रहते हैं तो व्हाट्सएप मैसेज के माध्यम से, वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप मैसेज के माध्यम से आप पता कर सकते हैं, या कमेंट बॉक्स में जाके आप पता कर सकते हैं। आने वाले समय में enhaacer के जो फंगीसाइड उपयोग करते हैं काफ़ी फार्मर, हर्बिसाइड उपयोग करते हैं काफ़ी फार्मर, उसके ऊपर enhaacer का क्या असर है, enhaacer का उपयोग हम उसमें किस प्रकार से करें, उस विषय पर हम बताने का काम करेंगे। और उससे आगे जो रासायनिक उर्वरक जैसे यूरिया, डीएपी, अमोनपी, जो भी पोटाश वगैरह वगैरह जो भी डालते हैं, उसमें इसका किस तरह से उपयोग करें, उस विषय पर आगे आगे आने वाले समय में एक वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी देंगे। और इतना मैं फिर आपको विश्वास दिलाना, दिला देना चाहता हूँ, किसान साथियों, enhaacer का बहुत शानदार परिणाम है, इसका आप उपयोग कीजिए और अन्य फार्मर से भी करवाइए। जिस भी साथी को बोतल चाहिए वो वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर मैसेज करके मंगा सकते हैं। किसी भी साथी को O W D C original तरल waste decomposer चाहिए तो वो भी वीडियो पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर मैसेज करके मंगवा सकते हैं। तो किसान साथियों, मैं वीडियो को यही विराम करता हूँ। कल हम दोबारा एक नए विषय पर आप लोगों के बीच में हाजिर होंगे। धन्यवाद, नमस्कार, राम।